दिल्ली की सियासत में इस वक्त भूचाला गया है वजह है मनी शीसोद्या की गिरफतारी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर थोड़ी ही दिर बार मनी शीसोद्या की गिरफतारी के बाद कोट में पेशी की जाएगी थोड़ी ही देर बाद और चलिए आपको कुछ बयान सुनाते हैं इसको लेकर एक शरीफ आदमी है मनीश उनको आज इन्होंने गिरफ्तार कर लिया तो हम देख रहे हैं किस तरह से पूरे देश के अंदर शरीफों को देश भक्तों को अच्छे लोगों को इमानदार लोगों को तो पकड़ पकड़ के जेल में डाल रहे हैं और जो जिन लोगों ने अर्बों खर्बों रुप रुपए लूट लिए बैंकों के और इनके वो इनके दोस्त हैं उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होता वो खुले हाम घूम रहे हैं उनको नोटिस देने की भी हिम्मत नह हैं लोगों की क्योंकि वो इनके दोस्त हैं कि पूरा देश देख रहा हैं लोग देख रहे हैं और लोग ही इसका जवाब देंगे और इस ख़बर प्यादिक जानकारी के लिए प्रयाग राज से हमारे साथ समधाता पवन पटिल जुडेंगे पवन देखा जाए अभी थोड़ी हिदे में कोट में पेशी की जाएगी मनीश शोद्या की पवन देखा जाए तो अभी कुछी देद बाद मनीश शोद्या की कोट में पेशी की जाएगी क्या कुछ देखने को मिल रहा है प्रयाग राज में जिस तरीके से आम आदमी पार्टी वहां प्रदर्शन कर रही है बिल्कुल नंदणी जिस तरीके से दिल्ली के डिप्टिसिया मनीश शोद्या को गिरफतार किया गया है ऐसे में आपसांसाद संझै सिंक्रे आवहां पर पूरे प्रदेश में जगा जगा आप कार करता प्रदर्शन कर रहे हैं और किस तरीके से पीछे की तस्वीरे हैं यह तस्वीरे बेखिए और किस तरीके से हम आदमी पार्टी के जो कारी करता है वो सरक्वे पूत्रे हैं मनीस जी की गिरफतारी हैं किया कहाना चाहेंगे ये हम लोगों का ये मानना है कि दिल्ली के जो भी बच्चे हैं जो भी छात्र हैं चात्रों की प्रतिभा को दबाने का प्रियास नरेंदर मोदी जी की सरकार कर रही है क्योंकि मनी सिसोधिया जी ने देश को एक मॉडल देने का काम किया है और जो बाहर के देशों से लोग आके देख रहे हैं समझ रहे हैं और उस मॉडल को दबाने का प्रयास कर रही है कहीं कहीं मोदी सरकार अरबिंद केजरीवाल की नीत मथे लगातार निस्टेडों में बढ़ रहा है इस से मोधी सरकार घहबडा कर आम February के नेताओं को परिषान कर रही है और यह नि差 अरोप मांते नहीं मनीश жी को परिसान करने की साजी से अभी कई नेता हमारे बरी भी हुए थे पोड ने इनको फटकाल लगाई थी और अभी आप देखे हाल में ही अभी निकाय का चुनाव था वहाँ पर वहां मेयर बनने के लिए इन लोगों ने हर कोशिस अपनाया तो कुल मिला के देश के अंदर ताना साही में तब्दिल करना चाहते हैं हिंदुस्तान को तालीबान मनाना चाहते हैं तो यह तस्वीर है नंदिनी यह प्रियाग राज की है आम आजी पार्टी की जो कार करता है वो चड़कों पर उतर है इनका साब तोर कहना है कि हम आर-पार की लड़ाई लडएंगे जी सबसे बड़ी बात है कि सीधी सी मोदी जी के सब पास है सीजिए जो है पहले यफायार करती है उस यफायार कहिनंका नाम नहीं है अब एक अबसर कह रहा है अबसर तो सरकार दबा में भी कहला सकता है लिए अन विए करने वाला आधनी सरकान दबा सीधा सा है कि बिपक्ष को मोदी जी और इन्हीं के प्रदान मंत्री जीते अडल बियारी बाचपाई कहते थे अगर जब्व assessments को मजबूत होना चाहिए अगर मोधि चाहते हैं हम चाहे जो करें हम कोTP पूछे ना हमारे कोई सवाल नहीं जो सवाव उठाए गे और जो सवाह उठाएगा वह जेल जाएगा सब करने के लिए सुबाज सब्सक्राइब और भी लोग हम बाचीत करेंगे क्या करना चाहेंगे किस तरीके उनके जो आरोप लगाए गए आज आप लोग यहां पर इक नारा देते हैं बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ दूसरी तरफ से सिसोधिया जी को दबाने की कोशिस कि किया जा रहा है उनके शिक्षा मॉडल को देश विदेश में जहां लोग प्रसंथा कर रहे हैं वहीं पर यह अपने ब्रश्टाचारी तरीके से बात को दबाने की कोशिज कर रहे हैं देखें नंदिनी ये तस्वीरें हैं और हमारे साथ जुड़े हैं प्रयागराज के जीला अध्या चाहां माधवी पार्टी और केंदरी संगटन में हैं इंदिया सदस्ती भी हैं डॉक्टर अलताप अहमाद भी हम इन से भी बात चित करेंगे चुकि जो प्रयागराज माम पेस किया जाएगा और जिस तरीके से गिरफतारी की गई है आप लोग यहां सड़कों पत्र हैं क्या कहेंगे देखें मनीश शिशोदिया जी का जुर्म क्या है उनका जुर्म है कि दिल्ली के बच्चों के लिए उन्होंने बेहतरीन सरकारी स्कूल बनवाई है उनका जुर करोड का घुटाला किया कोई कहता है मतलब अजीब अजीब जो है वो लोग एलिगेशन लगा रहे हैं किसी को पता नहीं है आखिर यह सीबियाई को से आम आद्मी पार्टी के लोगों को डराना चाहते हैं हम लोग डरने उरने वालों में से नहीं ना हम लोग जेल भी स्मन्ह om को सीबियाई E-D-i-A-I-T और पुलिस के जरीए जो डराने का काम कर रहे हैं धंकाने का काम कर रहे हैं बुल्डोजर से उनके घर ऊकाम कर रहे हैं इस तरह से देश नहीं चले का देश बरबाद हो जाएगा मोदी जीशु अगर आपको आपको ज़री वो मांग करेंगे जोरदार मांग करेंगे कि मनीश शिशोदिया जी को रिहा किया जाए और उनके उपर जो फर्जी आरोप जो सतेंद्र जैन के उपर जो फर्जी आरोप लगाए हैं वो आरोपों को खतम किया जाए और उनको बरी किया जाए तो नंदिनी ये प्रयाग राज की पार्टी के जो कारिकरता है वो शर्कों पर उतर है उनका सापत तौर पर कहना आशा है कि यह जो अरोब लगाया जा रहे वो फर घिया वही पर इलोगों का कहना थे जिस तरीके से लगातार सरकार्टर कर रहे है आगे क्या कुछ इनका प्लाइन हो सकता है? क्या क्या है? जी नंदिनी और भी लोगों से क्या तुछ बात को सकती है वहां पर जो आपके जब तक हमारा नेता अगर जेल में रहेगा तो हम लोग भी जेल में रह करके जेल भरो अंदोलन करेंगे और आज 27 तारीख प्रियाग राज लहाबाद के इतिहास की सहीदी सहादत तारीख है आज के दिन ही 27 फरवरी को बितानिया हुकूमत से लड़ते हुए सहीद चंसेखा राजाद यही कह करके अपनी कनपटी पर जब गोली चलाए थे तो उम्रेजों से लड़ते लड़ते कहे कि सरफ्रोसी की तमनना हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजू कातिल में आज सहीदों की सहादत का दिन है आज से Ккіромा आज सहा तो सहादत के दिन प्रियाग राज का एक-एक काम आदमी सहीदे आजम चंसेखा राजात बन गया और बनीज सिसोदिया जी जो महामना से लेकर के अंबेटकर से लेकर के और राधा कृष्णन तक जो जंडा सिक्षा के छेत्र में उठाया था वही सपना साकार किया दिली के सिक्षा माडल को सारी दुनिया ने सिक्षा के माड़ल को मनीज सिथोदिया जी के सरा है लेकिन इनको मिर्ची लग रही है इनको जलन है नाफरत है कि हम तो अडानी को बनाएंगे लेकिन सांसा संजेज सिंग जी ने भी सपक लिया है कि प्रदेश का उत्तरप्रदेश का हर एक अवाम हम लोग जंता जनारदन में जायें तक करेंगे लेकिन इस ब्रितानिय हुकूमी जैसी बीजेपी सरकार को उखाण फेकने का काम करेंगे तस्वीर है तस्वीर है प्यागराज की और यह दिखा रही है कि आम आधी पार्टी के जो करता है वो करता है उतर हुए है जो देश का पैसा लूट रहे है और जो देश को सिक्षा अच्छी मॉडल सिक्षा दे रहे हैं उस पर कारेवाई फर्जी आरूप लगा दिये जाते हैं तो थोड़ी ही देर बाद मनीश शुद्या की पेशी की जाएगी कोट में सराब नीथी मामले में घोटाले को लेकर मनीश शुद्या को सीब्याई ने गिरफतार किया था थोड़ी देर बाद उनकी कोट में आज पेशी होगी आम आदमी पार्टी पुरे देश में इसको लेकर प्रदशन कर रही है आम आदमी पार्टी में आक्रोश देखा जा रहा है इसको लेकर फिर से आपको बयान सुनाते हैं बताईए आपका सबसे करीबी दोस्त लाखों करून का घोटाला करके बैठा हुआ अडानी उसके खिलाब सीबी कब गई उसके खिलाब सेवी ने क्या करवाई की इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्या करवाई की उसके खिलाफ ED ने क्या कारवाई की एक ऐसा भ्यास्टाचारी व्यक्ति जो मौरिसेस में एक पते पे 6 कमपनिया खोल के 42,000 करोड रुपए अपनी ही कमपनियों में लगाता है इंडिया के अंदर उस पे आपकी CBI ED कोई कारवाई नहीं करती जिसके पोर्ट से हजारों करोड की ड्रक्स बरामत होती है उस पे आपकी CBI आपकी ED साले के मामले में CBI दिक गिरफ़तार किया था कुछी देर में उनकी कोट में पेशी है उसी सूधिया की गिरफ़तारी के खिलाफ आप कारेकर्टा का हल्ला बोल जारी है हर तरफ आम आदमी पार्टी के कारेकर्टा प्रदशन कर रहे हैं पूरे देश भर में प्रदशन करते हुई रचार आ रहे है भाश्बा लगातार कर रहे है कि मनिश शोधिया का इस्तिफा लिया जाए आप कारेकर्टा दिल्ली से लगनो बोपाल लागपूर तपूरे देश भर में इस सड़क पर उतर आ हैं बीजेपी सरकार के खिलाब विरोध प्रदशन कर इसको लेकर बता देखी और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ मेरट से समधाता राज सोन कर जूड़ेंगे क्या कुछ देखनी को मिल रहा है मेरट में जिस तरीके से लगातार आम आदमी पार्टी का प्रदशन पूरे देश में चल रहा है मनीशी सोधिया को लेकर प्रदशन किया जा रहा है और सरकार की ये ताना सही बताई जा रही है फिलाल आम आदमी पार्टी के यहापर समाम कार्रे करता है तो धीरे-धीरे कमिशनरी यानि कि मेरट के कमिशनरी पार्क पर इखटे होकर सरकार के किलाब हनला बॉल करने की बहुत बड़ी तियारी है क्या कहना है आपके इसका कि CDI ने किरस्तार कर लिया आरूप लगाय जा रहे है कि मनेशी सोधिया ने सबुत मिटाए यह हमारी पार्टी एक इमानदार पार्टी है जो जिस पर जो है सरकार में वीजेभी सरकार ने उन पर गलब तरीके से अरूप लगागर उन्हें पसाने की पोजिश करी हुए और पार्टी को जो है तो हमारी पार्टी एक मजबूत पार्टी है और सक्षी पार्टी मानदार पार्टी है जो हर हालत में हर तरीके से चाहे किती कोशिदे करने फिर भी यह है इनकी कोशिदे नाकाम हुँगी अब क्या करने वाली है हमाज भी पार्टी के किक्टे भी पार्टी करता है अप मत भी कारी है वो साईड़े सारे यहां पर दनब इसक्रेशन करेंगे और DM को ग्यापन दिंगे और मजबूद इसाब प्रजशन करेंगे तो, क्या गहना चाहते हैं अब TDI के सारे आरोप के यही है यही है, यह मनी शिशोधिया जो है वो दोशी है, क्या कहेंगे आपिशनी बुद जो भी करेगी, इन अदाला सही करेगी, तो तो पुछ भी होने का, अब सारे जोटे हैं, क्या मांगे अब की तो कि ती साही है, तो प्रदाजन करें लिखोधिया मांगे टेने तो टो फिले कर सख़ी है, क्या कुछ हो कर दे लेकाओ कुछ इसलीर, आपने सेह मांगे तो क्या कुछ करने ऴाले अधे जले कि सर्थर जोट मान फर्ना पजोगो जै जे हैं, इंगी यहां पर एक एक करके आम आदबी पार्डी के कार्ये करता एकटे हो रहे हैं करें पर परदाशन करेंगे एक उबाएं को निए को दिखा दो और इंकि आपको दिखा दूँ और से बास्ट टीज़ करता वहां पर दिखाद है अद्धि शुर्य को लेको बजा रहा है तो यह तो विसादार प्लटार के अदारे ने आरोप लगारे इनों देखान नें कोना सब्सक्राइब पर दोस्तों पचास में से नहीं कि अपके सब्सक्राइब अब तोस्तों पचास में से एक संवारी पारी टी एक सुथा थी पसलोगी अजब हमारे मेर बनने जाए सब उसमें सबत्पंजी नामादी पाइटी अदिल दिल के ओंडी अमर्मी पाइटी जिताला हैं जो आजी को जोसे कि पहते हैं रहें पास क्लिगए शबुत नहीं और यह संदेजी कि और हैं निमेट्टी में पास करें लिगा थेजहां छोप निया है किसी वह समान भी आएंगी बढ़ें जरी जो गरी बाडिवादी है जो आज जो आज जो ईड़ है यह कुछ समय पहला जो पर उस तो ड़ार इस दो सोट हैस वाहन वी लगाता है और दो फॉट जाज गर बादा नहीं तो पर फॉट लगाता है और बहाजनता पार की राजवारा अच्छता आपके लिए कोड़ में पेश करने वाली है मनीश सुधिया को पॉखलाहट करें क्या कहना चाहते हैं पॉखलाहट है पॉखलाहट है एक अपके लिए अगर आपको करना था अटानी को करो ना पीस लाक और कहा गया जंता का पीस लाक और लाइसी का इस विए कहा गया पुछो नियों मोदी को ग्रफथार करो और एंप्सी बें तीन दिन देन नंगा नाच इन दिन मतर थी लगाता नंगा नाच चला है इन थे थाधितांगी। इन थावी निया है। दोदितां थाधां। थाधां। थाधागी। थाधागी। आम आद्मी पार्डी के कारे करता इकते हो रहा हुआ जाते ही कि यह सब कुछ जो चल रहा है वो सही है हमारी महन पर रहा करो किस तरीकर से देखिए किसने लोगों के बीछ मैं आप आई है बापर और शरकार के इख पिलाप जाना चाहती है मैं पस यह कहना काती हूँ, इनसाफ मिलना चाहिए, नहीं को इनसाफ मिलना चाहिए, सच की जीतो ने चाहिए, पस अनुग गंटे पूस्पाच की है, बताया जा रहा है, पूस्ताज मदद नहीं की, उस जिले गिरफ़ार कर लिया जया, अब ही कोई सबूत सामने नहीं आगा जिले भर में परदशन करने हैं आदमी परदेश को जिस तरीके से गिरफ्तार किया है उन्हें रिहा कर दिया जाए और जो भी उन पर आरोप लगाए गए है वो बिल्कुल बे बुनियाग है जी बिल्कुल राजन देश तरीके से लगातार सीबियाई जी नौग घंटे की पूस्ताश के बाद सीबियाई का यही कहना है कि आरोप यो से छेड़ चाड़ हुआ है उनका आरोप है कि उन्होंने अपने बयान बदले है इसको लेकर जी बिल्कुल नंदिनी देखिए सारे कारे करता यह आरोप लगा रहे हैं कि जो उनका बयान दिया है और जो कर दो अरोप निए ब्लुकल नंबर मान इमान यहाद में आरोप करते हैं मैं जावे से कहता हूं कि आनदी मोला नंबर वानि मान आ खोर बयानका राइना इनका बहुंग्छ अधर जॉतार पर्फाद्राध माधि अधर है मत्यत है अरा माधि में रहें और से अधर इसलिए सब्सक्राइब विए नियुके सब्सक्राइब बदेगा जारे ऑंकुस भाइं को अगरिया है यह नहीं किया तो पूरा करने वाले हैं यहां पर परदाशन करने वाले हैं करने जिस तरीके से जिसक्षाम मंदरी को बनानी की घुलाम सरकार है जो पूंजी बत्यों की गुलाम सरकार है मनीश इसोडिया जो हलाकों बच्छ नौजमानों के मविशय बनाने काम करते हैं कि इसका तोता बोलते हैं और किसका तोता मोधी जी का तोता और यही भाजबाई जब विपक्स में थे तब किसका तोता बताते हैं कांग्रेस का तो यह आपको और हमें समझने की ज़रूत है कि सीवी आई का किस तरीके से दुरुप्योंगी लोग करते हैं यह दुरप्पा को किस तरीके से इनके भरस्टी लोग क्या कहते थे और आज हमिश्चा क्या कियाता है? कि सबसे इमानदार एक मोका दीए चोर लुटेरे बे-इमानों की ये पार्टी भार्ते जन्ता पार्टी भार्ते जुटा पार्टी, भार्ते जुम्ला पार्टी इस समय एक ही देश के अंदर मामदा चल रहा हो ये कि ये घबरा रहे हैं, ये हताश और निरास है कि आम आद्मी पार्टी पूर निरुस्तान के अंदर बढ़ती जा दिया है, ये लोग उससे घबरा है, जब परदशन हो रहा है कि क्या लगता है, इसे असर कि पढ़ने वाला है, जब जब परदशन नहीं, ये देश के जन्मान जो है, इस समय है, उन सब लोग बड़े हताश और निरास हैं, और आम आद्मी पार्टी के पार्टी में तमाम लोग किसान मज़़ूर, व्यापारी तमाम लोग लाम बन पर, वो इसलिए खटा हुए हैं कि ताना शाही के दोर में, जब एक व्यक्ति इस देश में गरीब ग करेंगे, और लगातार हमारे सारे सीनल लीडर्स को आप लगातार तमाचार पतों में देख रहे होंगे, उनकों भी डिटेनिन लोगों निकिया हैं, और हम लोग किसी भी सीमा तक जाने के लिए तैयार हैं, याम आदी पार्टी के एक कारेकर तक लिए करो या मरो की लड़ अगर यहां मही किया जाता है, तो आप आदी पार्टी क्या करने वाली आज़े हैं, और वो राना के वंसज आतरी तम तक उनके साथ में आप आदी पार्टी काई के कारेकरता है कि अधारिकारी उनके साथ खड़ा इस संधर्च की लड़ाई को जितने दूर तक लड़ना प जिस तरीके से यहां पर सैक्लो कारेकरता इखटे हुए हैं और पूरे प्रदेश भर में जगा जगा विरोत परदशन किया जा रहा है, सरकार की तानशाही बताई जा रही है कि मनीश सिसोधिया को जल से जल रिहा करना चाहीं, अप फिलाल देखना यह है कि आगे माने समय म मनीश सिसोधिया को रिहाई मिलती है या ने या पिर सीवी आए का सिकन जा और तेजी से कस्ता नजर आएगा पूरे देश में आम आदमी पार्टी का प्रदशन चल रहा है, हमने अलग अलग जगों से दिखाया कि जिस तरीके से लागातार आम आदमी पार्टी के कारे करता है, वो लागातार प्रदशन कर रहे हैं, विरोध भाजपा के सरकार अपना विरोध प्रदशन कर रहे हैं, पूरे देश भर में इस मनीशी सोधिया की रिहाई की मांग की जा रही है आम आद्मी पार्टी के तरब से बिलकुल देखें नंदरी नो घंडे की पूस्ताज हुई है सीबी आई ने पूस्ताज किया उसके बाद में पूर्ट ले जाया जा रहा है जिसको लेकर गुसाय आम आद्मी पार्टी के कारे करता पूरे परदेश भर में परदशन कर रहे हैं और जगा जगा हंगामर कर रहे हैं उनका यही कहना है कि सरकार की यह तानाशाही है जितने भी आरोप लगाए गए हैं मनी इस्षोधिया पर वो तारे करता हैं वे जूटे हैं और उन्हें जल्द से जल्द रहा कर दिया जाएं हम आपसे आगे अपडेट लेते रहेंगे तो वहीं पर आपको बता दे कि बड़ी खबर सामने आई जहां पर देखें सीब्याई मुख्याले के सामने आप कारेकर्टाओं के साथ पुलिस की जड़प होई है पूरे प्रदेश भर में प्रदेश भर में आम आदमी के पार्ट से बयान सुनाते हैं क्या कुछ कहा गया है आम आदमी पार्टी के तरप से मैं कहना चाता हूँ प्यारे बच्चों पढ़ाई करते रहना मिहनत करते रहना पूरी शिद्दत से अपना होमवग भी करना स्कूल भी अटेंड करना मनीश अंकल जेल से भी आपकी सारी खबर लेंगे सारे अपडेट्स लेंगे और अगर उन्हें ये मालूम लगा कि बच चाही छोड़ दी है या पढ़ने से कत्रा रहे हैं या माता-पिता की बात नहीं मान रहे हैं टीचर के द्वारा दिया गया होमवग नहीं कर रहे हैं तो मनीश अंकल को बहुत बुरा लगेगा आप उन्हें बुरा मत लगने दीजेगा खूब मेनत कीजेगा और जिस रस्त पे चलने की बात हमेशा से मनीश अंकल करते आएं प्यारे बच्चों उसी रस्ते पे चलकर देश का अपने परिवार का और अपने माता-पिता का नाम अवश्य रोशन करना मैं कहना चाहता हूं प्यारे बच्चों पढ़ा ही करते रहना मिहनत हो याद होगा कि जब बहुत मैं कहना चाहता हूं प्यारे बच्चों पढ़ा ही करते रहना मिहनत करते रहना पूरी रागव चड़ा को सीबियाइड ने कल शराब नीती मामले को लेकर मनीशी सोध्या की गिरफतारी की थी और आज उनकी कोट में पेशी की जाएगी थोड़ी देर में पूरे देश भर में आम आदमी पार्टी के कारे करताओं का प्रदर्शन चल रहा है बीजेपी सरकार के खिलाब मोर्चा खोल रखा गया है देखे वहीं आम आदमी पार्टी ने इस गिराफतारी के पीछे बीजेपी को जिमबदार ठराया है आम आदमी पार्टी ने ट्वीट कर कहा कि ये लोकतंत्र के लिए काला दन है बीजेपी ने लाखो बच्चों का भविश सवाने वाले दुनिया के सर्वस्ट्रेस्ट सिक्षा मंत्री को फरजी केस में गिरापतार किया है कानपूर में आम आदमी पार्टी के तरफ से कानपूर में आम आदमी पार्टी को लेकर जो पतरशन कर रहे है अगर उनको कि देखें आम आदमी पार्टी की तरफ से लगातार यही बात कही जा रहे है कि जो सारे आरोप लगाए जा रहे है वह फरजी है ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है यह ताना शाही की जा रही है यह जो सरकार है तालिबान इसको बनाना पूरा कह रहे है यह तालिबानी सरकार है यह जी अगर सरकार प्रालूब लगाना विकुत है जन्मी बात है इससे पहले भी कांग्रेस कई कर दावन नेता है उनको पर सीबिया जात बैठी है और देखा जा कहीं ने कहीं समावादी पार्टी यह बस पाओ हर पार्टी के नेताओं पर जात बैठी है पर वही बात है तो पूरी तरीके से जो सरकार जो सीबिया जहां से निश्मक जांच हो रही है पर अगर कहने बात है कि अगर तालीबानी कहना तो यह पार्टी करता है उनका साफ कहना है उनका विरोथ है यह बड़ कर सकते हैं तमाम चाहिए करें लगनों में इस तरीके से पुरे देश में आम आप्टी इस इसको लेकर प्रदेशन करें लखनों में भी एक बड़ा प्रदेशन देखने को मिल रहा है हमारी समाधाता सुहानी की तरफ रुख करते है जहां पर आम आदी पार्टी का कारे करता हूं ये विरूत प्रदशन क्या है सुहानी क्या कुछ देखने को मिल रहा है वहाँ पर करता है जो भी सबुत मिला है वो सिफ फर्ची है और मनिसु सिप्याई भी तरह साजी से नहीं मान रहे थे कुछ जो सिप्याई है उन्धी बात को सबुत नहीं मान रहे थे लेकिन सरकार के दबाव की वज़़े से उनको आज लफ्तार किया गया है अज उनको राउज देवनियो कोर्ट में दो बज़े सामिक के आगे बेखते हैं कि उनको फिजिकली सा लॉफ पेस किया जाता है या वीडियो कांफ्रेंसिंग के दोरा के आता है वो को आप जो पर सामने आएगा लेकिन आप देख से कि प्रदार से उनके पूरे जो करे करत है यहां पे पूरीता अपना भिलव परदशन कर रहा है और लख़ों में ही नहीं तंडी घर से लेकर पूर्य प्रद्रीशन कर रही है वहीं आपको बता दे कि पूरे जो इनका कहना है कि आज हमें ब्लैक बेकर ब्रदेशन करेंगे आप लेंगे किस प्रकार से जो है कि पूरे यहां पे घ्रेशन कर रहे हैं आहिए हैं सबात करते हैं कि और जो इंके करता है यह आखिर क्या मामला है और इस आज को भी आइंको ग्रेफ्तार की है किस लिखी है तो यह तारी बात करते हैं सर क्या कहना चाहेंगा जो राज जो पेस किये जारा मनी सुसोधिया जी उन पर पूरा इज्जान लगाए इसा कुछ नहीं है देखिए यह पूरी मोहीम पिछले 10 साल से चल लही है यह जो राजनीतिक पार्टियां है प्रंप्रागत राजनीतिक पार्टियों जो भाश्पा हो चांगरिस हो सपा हो यह नहीं चाहती है कि एक नई पार्टी आए इसकी जाज किया आरगंट अपूस्ताज के बाद उनको आज कोट में पेस किया है तो इस पर क्या कहना है देखे पहले भी मनी सुसोदिया जी से इन लोग ने काफी पूस्ताज की है लेकिन जो यह नगर निगम का चुनाव हारे हैं इन्होंने प्रेसर डाला ता मनी इसा कुछ नहीं है अभी सबूत तो कहीं पॉब्लिक डॉमेन में नहीं है कहीं किसी को नहीं पता है आपको पता है ना हमें पता है ये तो हम लोग खाली मीडिया के मादियम से दो चार बाते सुनना है जो पहले भी हमलों सुनते आएं अभी तक कोई इनके पाप प्रूफ नहीं है यह कह 2007-20000 क्रोल बबन हुआ क्या कोई अपने घर में रख लेगा पर आज गैसा इसा मंत्री जिसको बच्च इतना माबाप इतना पसंद करते हैं ज सारी झूटी बात है न्रगल बात ही पाबी कहा कहा अब बीदो फ्रदाशन होगा जीगत जी जी अब यूपी के उत्तर परदेश के हर जिले में यह धरना चला है हम अपनी बात जो है सांतीबुर तरीके से देखिए हम लोग बैठे वे हैं हमें अपना प्रोटेस्ट जाहिर करना है पीसफुल तरीके से बड़ा मामला सराब गोटाले क्योंकि दिली सरकार ने इस माम है यह लोग यह लोग evidence frame करने की कोईसिश करते हैं यह कर रहे होंगे लेकिन आखिर में कुछ नहीं मिलेगा हम सब यह जानते हैं आमामाली left Park आचा नहीं कर सकती है जब से हम लोग पंजाब जीते हैं और अब हम जो यह नगर निगम में अच्कर किया है कभी से इनको मिल्ची लगी है दरने लगे हैं कि इनका टाइम करीब आ गया है तो आप तो आप देख सकते हम कहना है कि कहिना कहीन का आज नीटी का आजेंडा है और आए दूसरे से बाद करसर क्या कहना चाहेंगे तरह गोटाले के लिए पिजासत में लिया गया है तबूत भी आगय रही है कि इसलिए अरी जारी है बच्चों को है किनारे लगाना है वकशंपी तरफो लुगों नहीं आया है पबिक लिए वांट तो कही ना कही ये बीज़बी पर आरोप लगा रहा है कि पूरी बीज़बी के ये चाल है और निकाए चुना होने वाला है इसको लेकर पूरी तरह से साजिस्ट कर रहे हैं तो आज बताते हैं पूरे प्रदेश भर में आज दूसरी तरह ब्लैक में लाएंगे आज ये ब्लैक देरें हैं सवारी देखा जाये तो अभी कुछी देरी में मनीश शोधया की कोट में पेशी है और वो पत्नी का हवाला देकर जमानत की अर्ची लगा सकते हैं पुलिस से जड़ब भी सामनी नजर आ रही है आप देख सकते हैं तस्वीरों में यह सिदा तस्वीर हम आपको गाज या बास से दिखा रहे हैं और फिर से सुहानी हमारे साथ जोड़े हैं सुहानी मनीश शुषोदिया की थोड़ी देर में कोट में पेशी है और वो पत्नी की तव्यत का हवाला देकर जहमानत की अरजी लगा सकते हैं उनके कहता है उनका साथ तरके कहना है कि उसे कुई ऐसा सबूत नहीं मिला जिने उनको कोट में सामील किया जाए ना उनका कुछ इमामला नहीं है अर्व इस प्रकार को छूटने के लिए उनका कोई नाता नहीं कोई नाता नहीं है इस इस प्रकार के यह अजन्डा है जो अक्रोस में है उसका यह पद्ला लिए तो कही ना करें जो अधिन्ड के ज्वाले होने हो भी इसे पुरा तरह से देखेंगे कि उनको ग्रता ना उनको आज कही ना कहीं को रहा मिल जाए तो तमाम ऐसे अर्जू लगाने के पोसिस करेंगिया आमाली पार्थ पार्थ लोगों से क्या बात चीत हो सकती है जिस तरीके से वो लगातार दारे बाजी कर रहे हैं सुहानी वहां पर मौझूद लोगों से बातचीत करिए जी नंदे करोड़ों को सिख्षा दी है उसको जेल के इंदा डाला जा रहा है और जो देश बेश कर खार है अधानी के साथ कोई करवा नहीं हमारी मांगे मनीश शोदिया जी को रिया किया जाए देखिए किसी भी सरकार को अपनी नीदियां बदलने की ताकत होती है तो नीदियां पतली शराब की अब उसके बाद कुछ था नहीं पहली एफ आई यार जो होई थी चार शीट में इनका नाम नहीं था उसके बाद कलकत्ता के कुछ व्यापारी पकले इन्होंने उन पर दबाव डालके मारपीट के इनका नाम लिया यह फसाने की कोशिच कर रहे हैं सतेन जहन क को एपसेंट कर दिया कभी जज को एप्लिकेशन दे दी कभी कहा कि तैयारी नहीं हो पाई है कभी और कुछ बता दिया तो यह लोग टैक्टिक्स हैं यह लोग परिशान करना चाहता कि बीज़ेपी सरकार का करना करने यह उनका यह साजिस है देखिए पहले आज से 14 के पहल यह हर आदमी जो अपोजिशन में उनके खिलाब केस करते हैं तो इससे क्लियर है आपको सब के किलाब करना चाहिए अडानी पर कोई केस नहीं किया पूरी दुनिया हस रही है अडानी पर कोई केस नहीं किया विनोद अडानी का विनोद अडानी वो जेल जाने की वेले काम क यह तो अपनी गुंड़ कर रही है तो अब जेख सकती एक राया को वे अपने किस प्रेकार के हां गणना है कि आखिर क्यों जो भी पक्ष पार्टी है उनहीं पर सिभ्याईजात होती है इडिजाच होती है अखिर क्यों नहीं पूरी तरह से निकाय चुना रहा है कि कारे करता है वो पूरे अच्प्रचेस भर में आज घृत परदसन कर रहे हैं और वहीं उनको छोटने के लिए भी मनिश सभिया को छोडाने के लिए भी यहाँ पर फिरोत पसंद कर रहे हैं जी सुवारी बिलकुल अगातार जिस तरीके से हम आदमी पार्टी पूरे देश भर में प्रदस्चन कर रहे हैं मनिश सभिया की गिरफतारी को लेकर वहीं पर बीजेपी पर लगातार वो तंज भी कस रहे हैं जो है जूटे लगाए गये हैं मनिश शिशोद्या को गिरफतारी करने के लिए और उन्हें हमारी जीत से उनको मिर्ची लगी है इसी की वज़े से वो मनिश शिशोद्या की गिरफतारी करवाए हैं कि ऐमनी अपको बता दे कि यहां पे जो बिजेपी है उनका भी यही कहना है कि अर्दिन के जॉट्ष इनको इसे इस तिपा की मांग कर रे हैं के बाद मनीस सुदिया को इरासत में लिया है और अज उनको कोड में पेस किया गया है अब ये पेस करने के बाद अब देखते हैं कि आगे उसके कारवाई क्या होती है वहीं दूसरी दर्फ जो आपके कर्या करता है वो भी पूरिया देस भर में प्रदर्शन कर रहे हैं और उनको आज अप रिहाई के लिए भी उन पे मांग कर रहे हैं सुआनी देख्या जा लेकिए सिबिया के तरब से भी आरूप लगाया गया है कि सबूतों से जो है वो छे च्छाड की गई है बयान को बदले गए हैं अब भी तक सराब घोटाले हो यह तक तमाम जो उनके अरोपी लगाया गया है उसे कोई भी सबूत नहीं है सिर्फ यह दिखावे और कहने कि यह सबूत है बिल्कुस वहानी वहाँ पर एक बार एक तस्वीरे दिखा सकती है किया कितनी संक्षा में वहाँ पर कारे करता जो है वहाँ पर प्रोजशन कर रहे है जीननी अब देख सकती है कि किस तरह से जो यहाँ पर पूरे जो उनके करे करता है वो लागातार उनके मांग कर रहे हैं उनके रिला होने के लिए पना रहे है जो बातार ए जो अपना रहे है आजणड़ लगा रहे है जीना जीतने के लिए और जो मेयर के सहरी है उसका कहीं ना कहीं यह उनका जो हार का बदा ले रही है कि अपना विरुजगारी और जो चरम सीमा पर है और जो उनके वर्षचार हो रहा है उनके जो सरकार में उसको दबाने के लिए यह सब मामला सामने ला रहा है सुहानी वहाँ पर कार्यकर्टाओं से पूछिया उनका अगला कदम क्या रहेगा कब तक यह विरोध प्रदर्शन चलता रहेगा अगला अगला में अपको बता दे कि अभी तो यह दो बैसे वाइस्ट प्रदर्शन है उनका लागतार प्रदर्शन कर रहे हैं कि मनिस सोधिया जी को छोड़ा जाए कि तो जो भी एक्जाम लागा है वह पूरे तरह से ना यह वे विन्यवादी है और इसको छोड़ा जाए और इसलिए वो कहें प्रदर्शन चलते हैं कानपूर में अभी आपने तस्वीरे देखी लखनों में जहां आम आदमी के पार् करनपूर में हमारे समधाता उपिंडर के साथ और चाथ क्या कुछ देखनी को मिल रहा है कि इस तरह मंत्री जानी क्लिए जो होडी और सुखोरी सुछा मंत्री दे रहे और देखा जानी वादिव प्रदर्शन कर रहे हैं और हमाई साथ जो है बात करने लिए जो है यहां किस तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं जिसको लेकर करें कानपूर में यह आज का जो हमारा मोदी की सरकार ने पीडियों सीबी आई का दौर्पयोग करके हमारे दिल्ली के उप्वंख मंत्री चिक्शा मंत्री जो सिख्षा करांती के रूप में जाने जाते हैं जो विशो पड़ल पर जिन्होंने भारत का नाम रोशन करने का काम किया जिक्शा के छेतर में जिस तरीके इसके लिए पूरा देश उनकी सरहना करता है तारीफ करता है उसी मनी शुषोदिया को नरेन्द मोदी की सरकार ने गहर कानूनी तरीके से जेल में डालने का काम किया है परजी मुकदमा लगा कर